Lok Sabha चुनाव के सातवें और आखिरी चरण के लिए आज यानी एक जून को मतदान हो रहा है। अंतिम चरण सात राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश की एक लोकसभा सीट पर वोटिंग जारी है। सभी सीटों पर चार जून को नतीजे घोषित किए जाएंगे। इससे पहले सभी की नजर exit poll पर लगी है। शाम पांच बजे के बाद exit poll के नतीजे आने लगेंगे। अब exit poll देखने के बाद बहुत लोगों के मन में ये सवाल आता है कि आखिर exit poll क्या होता है, इसकी शुरुआत कैसे हुई थी, exit poll को पहली बार कब कराया गया था। तो आइए इस रिपोर्ट में हम जानते हैं इन्हीं सभी सवालों के जवाब विस्तार से। क्या होता है exit poll? चुनाव के दौरान जब भी कोई मतदाता पोलिंग बूथ से बाहर निकलता है तो सर्वे करने वाली टीम उससे पूछती है कि उसने किस उम्मीदवार और पार्टी को वोट दिया है। इसके अलावा उस पार्टी या उम्मीदवार को वोट देने की वजह भी पूछी जाती है। अगर लोकसभा चुनाव है तो उससे प्रधानमंत्री पद के लिए उसकी पसंद पूछी जाती है। इसके अलावा भी कई सवाल पूछे जाते हैं। सर्वे करने वाली टीम अलग अलग तरीके से सर्वे करती है। exit poll के दौरान डाटा जाति के हिसाब से भी लिया जाता है। इसके अलावा इस डाटा का एनालिसिस किया जाता है। यह सब डेटा कलेक्ट करने के बाद बताया जाता है कि किस पार्टी को कितनी सीटें मिल सकती हैं। कैसे हुई थी exit poll की शुरुआत? exit poll का इतिहास तो काफी पुराना है। भारत ही नहीं कई अन्य देशों में चुनाव के दौरान इसका इस्तेमाल किया जाता है। अमेरिका से लेकर और अफ्रीका, एशिया के कई देशों में पोल कराए जा चुके हैं। ऐसा माना जाता है कि पहली बार exit poll साल उन्नीस सौ छत्तीस में अमेरिका में लाए गए थे। तब जॉर्ज कैलब और क्लॉड रॉबिन्सन ने न्यूयॉर्क में सर्वे किया था। तब जैसे ही लोग वोट देकर बूथ से बाहर निकले तो उनसे पूछा गया कि उन्होंने किसे वोट दिया है। इसके बाद नतीजे जारी किए गए थे। अधिकांश वोटर ने फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट का नाम लिया। exit poll में फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के चुनाव जीतने की भविष्यवाणी की गई। इसके कुछ दिन बाद जब नतीजे आए तो उसमें भी फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट की जीत हुई थी। इसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस में ब्रिटेन और उन्नीस सौ अड़तीस में फ्रांस में पहले exit poll हुए। भारत में पहली बार कब हुए थे exit poll? भारत में दूसरे आम चुनाव उन्नीस सौ सत्तावन में कराए गए थे। Indian Institute of Public Opinion ने तब एक पोल कराया था। हालांकि इसे पूरी तरह से exit poll नहीं कहा गया, लेकिन भारत में पोल की शुरुआत इसे ही माना जाता है। इसके बाद साल उन्नीस सौ अस्सी में डॉक्टर प्रणय रॉय ने पहला exit poll कराया था। हालांकि उन्नीस सौ छियानवे के चुनावी exit poll के लिहाज से काफी अहम साबित हुए। तब survey Centre for the Study of Developing Societies यानी सी एस डी एस ने एक सर्वे किया था। इसका प्रसारण दूरदर्शन पर किया गया था। ये पहला मौका था जब टी वी पर exit poll दिखाए गए थे। उस दौरान सर्वे के नतीजे खंडित जनादेश को लेकर आए थे। चुनाव नतीजे जब आए तो बी जे पी सबसे बड़ी पार्टी बनी, लेकिन उससे बहुमत नहीं मिला। इसके बाद से देश में लगातार ओपिनियन पोल और exit poll कराए जा रहे हैं। क्या है exit poll के लिए गाइडलाइन? साल उन्नीस सौ अंठानवे से पहले तक देश में exit poll को लेकर कोई तय गाइडलाइन नहीं थी। इसके बाद चुनाव आयोग ने Representation of the People's Act उन्नीस सौ इक्यावन के सेक्शन एक सौ छब्बीस ए के तहत exit poll के लिए दिशा निर्देश जारी किए। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल्स एक्ट उन्नीस सौ इक्यावन के मुताबिक जब तक सभी चरणों की वोटिंग खत्म नहीं हो जाती जब तक exit poll के नतीजे जारी नहीं किए जा सकते हैं। चुनाव आयोग के मुताबिक आखिरी चरण की वोटिंग खत्म होने के आधे घंटे बाद exit poll के नतीजे जारी किए जा सकते हैं। इतना ही नहीं, अगर कोई इसका उल्लंघन करता है तो उसके खिलाफ दो साल की कैद या जुर्माने की कार्रवाई की जा सकती है। तो ये थी exit poll से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको कैसी लगी ये रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखें। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए jansatta के साथ। धन्यवाद।